सब्सक्राइब कीजिए ग्यानोके चैनल को और गौर्मेंट जॉप्स गौर्मेंट इसकीम और रिजल्ट से रिलेटेड अपडेट का नोट्विकेशन पाएं सबसे पहले और सबसे तीज हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी चैनल ग्यानोके में तो दोस्तों प्रधान मंतरी किसान सम्माने दी से रिलेटेड जानकारी हम आपके लिए समय समय पे लेके आते रहते हैं और इस वीडियो में भी हम आपके लिए प्रधान मंतरी किसान सम्माने दी योजना से कुछ जानकारी लेक़ आए हैं और इसी बारे में आपने बहुत बार विडियो के में पूछा भी है और ये जानकारी आपके लिए जाननी बहुत जरूरी है इसलिए इसके ऊपर हमने एकиру लिए बना रहे हैं तो दोस्तों प्रधानमंत्र and payment confirmation is pending यह आपको देखने को मिलता है तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम यही बताएंगे आपको कि FTO is generated का मतलब क्या होता है PM किसान सम्मानी दी योजना का जो आपका status होता है जो योजना है इसमें ये FTO का मतलब क्या होता है तो दोस्तों कुछ लोगों को ये इसके बारे मालूम भी है और कुछ लोगों को ये जानना जरूरी है जिन लोगों को मालूम नहीं है कि FTO का मतलब क्या होता है तो दोस्तों अगर PM किसान सम्मानी दी योजना की 2000 रुपे किस्त आपको नहीं मिली है या आपने status चेक किया है और चेक करने पर आपको ये देखने को मिलता है FTO is generated and payment confirmation is bending ये message आपको अगर दिखाई देता है इस तरह status में जैसे कि आप याँ पे देख रहे हैं ऊपर installment होगी second या first या third इस तरह से installment होगी payment status में FTO is generated and payment confirmation is bending दिखा रहा है तो इसका क्या मतलब होता है इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं तो यह FTO क्या होता है और यह क्यों दिखाता है तो दोस्तों जब आप PM के सांद समाने दीगी website पे अपना payment का status चेक करते हैं तो तब आपको installment payment status में आपको FTO दिखाता है और इसमें लिखा रहेता है payment confirmation is bending तो FTO का मतलब होता है fund transfer order जैसे कि मैं पुराने वीडियो में यह बताया है कि FTO का मतलब fund transfer order होता है लेकिन किसी particular video में यह FTO के बारे में नहीं बताया था तो इसका मतलब होता है कि आपका जो fund है यानि आपकी जो किस्त है उसका transfer उसका transfer करने का order दे लिया गया है तो दोस्तों FTO से पहले भी एक चीज़ दिखात यह भी आपको देखने को मिलता होगा RFT का मतलब होता है request fund transfer यानि कि पहले request की जाती है fund transfer की उसके बाद आपका जो जो data है पूरा उसको एक बाद फिर से verify किया जाता है सारी जानकारी सही है और जब आपके सारी जानकारी सही है तो राजे सरकार वापस से फिर fund transfer order कर देती ह है PM के सांद सम्मानी दी योजना के लिए कि आपका जो पूरी जानकारी है वो सही है आपको आपको जो fund है आपका जो किस्त है वो आपके account में भीज दी जाए तो यह इस तरह से जब आपको पैसे दिये जाते हैं आपके खाते पे पैसे बेजे बेजे जाने होते हैं तो उस सबसीडी जब दी जाती है तो सबसीडी चेक करने में जब इस्टेड़स में आपको FTO generated कई भी दिखाए दिये या जो आपको सबसीडी मिल रही है उसमें कहीं भी अगर FTO का जिक्र कहीं होता है तो उसमें FTO का मतलब fund transfer order से ही लिया जाए यानि कि fund transfer order को ही FTO sort में बोलते है तो इस तरह से दोस्तों आपको यह जैसे कि आप नीचे देख रहे हैं इस photo में देख रहे हैं तो payment status में आप देख सकते हैं FTO is generated and payment confirmation is pending इस तरह से दिखाएगा तो यह इस तरह से दोस्तों आपका FTO अगर दिखाता है आपको FTO का दिखाने का मतलब यह है कि आपके account में जल जो है order कर दिए गये हैं front के लिए यानि किस्त के लिए और आपको जली इसकी किस्त जो है मिलने वाली है तो दोस्तों प्रधानमंत्री किसान समानिदी से related यह FTO generated का क्या मतलब होता है इसके बारे में आपने इस वीडियो में जाना और यह message अगर आपको दिखाए तो आपक कोई गबराने वाली बात नहीं है कोई भी मतलब यह सोचने वाली बात नहीं है कि इसका अगर यह दिखा रहा है तो पेमेंट मिलेगी या नहीं मिलेगी अगर आपको FTO दिखाता है तो आपको पेमेंट जरूर मिलने वाली है कुछी दिनों के अंदर FTO दिखाने के कम सगम 20-30 दिन के अंदर अंदर आपको payment जो है confirm मिल जाती है तो दोस्तों इसी तरह प्रधानमंत्री की सान सम्मानी दियोजना से related latest जानकारी हम आपके लिए के आते रहते हैं और इसी तरह की जानकारी पानी के लिए आप हमार साथ बने रहे हैं हमारे चैनल को like, share और subscribe करें और बेल आइकन को तबाना बिल्कुल न भूलिएगा साथ ही दोस्तों आपका PM के सान सम्मानी दियोजना से related अगर कोई question है कोई समस्या है तो आप नीचे comment box में जरूर लिखें तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह की एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद